हे गाइस, मैं हूं Suraj Kanyal और स्वागत करता हूं आपका Hi Tech Bharat इस यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों बिना किसी देरी के चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों OfficeSuite एप्लीकेशन के अंदर आप Word Document File में जो भी आप लिखते हो, जो भी आप टेक्स्ट लिखते हो, जो भी आप बनाते हो अपना डॉक्यूमेंट फाइल, उसे आप अपने फ़ोन की memory में कैसे सेव कर सकते हैं, वही चीज़ आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो दोस्तों आइए चलिए शुरू करते हैं वीडियो। तो सबसे पहले तो OfficeSuite App जो है आपको ओपन करना है। डॉक्यूमेंट फाइल जो है हम बना लेते हैं ब्लैंक वाला, और यहाँ पर हम लिख देते हैं कुछ, सूरज इज़ गुड बॉय, ठीक है। अब इसे हम जो है क्या करेंगे, अपने फ़ोन के memory में सेव करेंगे, जहाँ पर अगर हमें इसको, इसको बाद में हमें एक्सेस करना हो तो एक्सेस भी कर सकते हैं इजीली, या फिर हमें जो है इसे शेयर करना हो तो शेयर भी कर सकते हैं। जहाँ पर इसको अगर आपको सेव करना है अपने फ़ोन की memory में, तो यहाँ पर सबसे पहले तो आपको होम के ऑप्शन पे टैप करना है। होम के ऑप्शन पे टैप करके फाइल के ऑप्शन पे टैप करेंगे। फाइल के ऑप्शन पे टैप करके यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का दिखाई देगा ऑप्शन, ठीक है। यहाँ पर आपको ये जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है सेव एस का, उसके ऊपर आपको टैप करना है और यहाँ पर आपको एक कौन सा सिलेक्ट करना होगा, जहाँ पर डॉक्स आप सिलेक्ट कर सकते हैं, प्लेन टेक्स्ट सिलेक्ट कर सकते हैं, टेम्पलेट, या फिर ये सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको ये चाहिए, खाली डॉक वाला चाहिए, तो यहाँ पर आपको इसका प्रीमियम वर्जन लेना होगा, प्रो वर्जन या प्रीमियम वर्जन, तो भी आप ले सकते हैं। जहाँ पर चा-, साल का कुछ आपको इसमें पैसा देना होगा परचेस करके, और आप जो है इसको यूज़ कर सकते हैं साल या महीने का जो भी। तो यहाँ पर हम जो इसको क्या करेंगे, डॉक्स फॉर्मेट में सेव करेंगे। इसके ऊपर टैप करते हैं, ठीक है। इसके ऊपर टैप करके फिर यहाँ पर हम टैप करेंगे। आप इसमें साइन इन करना चाहें तो अच्छा रहेगा, यहाँ पर साइन नहीं करेंगे हम, जो है इसके ऊपर टैप करके बाद में फिर हम क्या करेंगे, ये जो इधर है अनटाइटल, इसके ऊपर टैप करेंगे, इसका नाम दे देंगे, ठीक है। इसका नाम देते हैं हम चिंच पोकली, एग्जाम्पल के लिए चिंच पोकली एग्जाम्पल, चिंच पोकली अच्छा लगता है थोड़ा सुनने के लिए। यहाँ पर हम जो है दिस डिवाइस के ऑप्शन पे टैप करेंगे तो यहाँ पर हमारा जो फ़ोन का फोल्डर है वो आपको दिखाई देगा, ठीक है। हम क्या करेंगे, इसको अभी, अम, इस पर टैप करके हमारा जो फ़ोन का नाम वगैरह उस पर टैप करेंगे और यहाँ पर हमारा फ़ोन का एक फ़ोल्डर है ट्यूटोरियल नाम का, उस पर हम जाएंगे। ट्यूटोरियल, ट्यूटोरियल इधर है, ठीक है। यहाँ पर हम जो है चिंच पोकली एग्जाम्पल इसका नाम रखा है मैंने, याद रखना। सेव के ऑप्शन पे टैप करेंगे, सेव हो गया, फाइल हैज़ बीन सेव्ड इधर लिख के आया। यहाँ पर हम जो है बैक आते हैं। बैक आने के बाद हम जो है जब फाइल मैनेजर पे जाएंगे तब आप देख सकते हैं किस तरीके से हमारा जो फोल्डर है वो मतलब डॉक्यूमेंट फाइल जो है वो सेव हो चुका है। यहाँ पर हम ट्यूटोरियल फोल्डर में आते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं चिंच पोकली एग्जाम्पल हमारा जो है सेव हो चुका है, वो भी डॉक्स फॉर्मेट में। टाइम भी आप देख सकते हैं यहाँ पर 9:42। यहाँ पर इसके ऊपर टैप करते हैं, किसके ऊपर, इसके ऊपर जो हमने सेव किया, और कौन से भी जो है डॉक्यूमेंट फॉर्मेट में आप जा सकते हैं। जहाँ पर हम जो है इसमें एम आई टेक्स्ट व्यूअर में जाते हैं, चलिए तो एम एक्स टेक्स्ट व्यूअर में, अच्छा इसमें तो प्रॉब्लम होता है, ठीक है। इसमें हम जो है इसमें जाते हैं और OfficeSuite में ओपन करते हैं। तो OfficeSuite में ओपन करने के बाद आप देख सकते हैं हमने जो भी टेक्स्ट लिखा था वो इधर आ चुका है।
ओके, तो इस तरीके से आप जो है सेव कर सकते हैं अपने इस टेक्स्ट को और यहाँ पर आप जो है देख सकते हैं किस तरीके से आ गया। अगर आपको इसे सेव करने के बाद एडिट करना है तो एक बार ओपन करेंगे, यहाँ पर टैप करेंगे, यहाँ पर टैप करके आपको ये जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है अपर साइड में ये वाला, इसके ऊपर आपको टैप करना होगा। कहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर टैप करेंगे तो आप इसे वापस से जो है और भी एडिट कर सकते हैं। सिर्फ आपको क्या करना होगा, इसके ऊपर टैप करने के बाद यहाँ पर एक बार टैप करना है या फिर इधर पेंसिल का ऑप्शन दिखता है उसके ऊपर एक बार टैप करना है, तो आप उसे एडिट भी और कर सकते हैं। और एडिट करने के बाद यहाँ पर आपको क्या करना होगा, यहाँ पर आपको फाइल के ऑप्शन पे टैप करके फिर आपको यहाँ पर सेव एज नहीं, फिर आपको यहाँ पर सेव के ऑप्शन पे टैप करना है। सेव के ऑप्शन पे टैप करेंगे, बैक आएंगे तो यहाँ पर आपको जो है वापस से सेम सिमिलर प्रोसेस करना होगा, लेकिन उसी फोल्डर में आपका जो है सेव होगा। पर आपको यहाँ पर क्या करना होगा, इसको एग्जाम्पल 2 या फिर 3 मॉडिफाई किया होगा तो यहाँ पर 2 या 3 करके सेव के ऑप्शन पर टैप करते हैं, दूसरा फोल्डर एक और उधर बन जाएगा फाइल मैनेजर के अंदर। तो इस तरीके से आप जो है कर सकते हैं सेव अपने फाइल को। फाइल को सेव करने के बाद एडिट भी कैसे करना है वो भी मैंने आपको बता दिया, साथ ही साथ उसको जो है वापस से एडिट करने के बाद सेव कैसे किया जाता है वो भी मैंने आपको बता दिया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।